असलाम अलेकूम जी मैं हुआकर अली और आपको वेक्म करता हूँ बजीस प्लाइन्ट में साथ में उम्मिद करता हूँ कि आप सब क्यार्यट्स होंगे और अपने बजीस का बहुत अच्छी तरह ख्यार रख रहे होंगे हम अपने बजीस को बॉइल राइस हफते में कितनी दवाद दे सकते हैं अगर ज्यादा रहेंगे तो क्या नुक्सान होगा अगर कम दढ़िए तो क्या फाइदा होगा रिष्यक्ता आफी शाल्डबलम नहीं प्रभल में श्याद्य तो नियुक्त िदोत कि और तो प्राबलम यह तक्षाए है अगर ज्यादा यूज्ज कराएंगे बाइल आई तो प्राफ्लम यह होगी कि इनको चर्वी लग सकती है चर्वी लगने से क्या होगा जो है यह मौ और फिमेल में अगर यह मेरे कपैलेशन को प्रभी नहीं को प्रथा livestock काफी वजवात होती है save a अफेवर मतले सब्सक्राइत Um flour ten श्मों那我們 आxisघ Ums gegen हमारे यद्ञेशन केश्ट अगर जो जो मेरी कालूनी है इस ताइब कालूनी बनवा लएंगे तो उसमें रखेंगे तो क्या आगा अगर बजी को उड़ने में हैल्फ में लएगी और उड़ते रहेंगे और उनको जबी भी नहीं लगेगी में अगर 17 तो अगर डूसरी दिन उसको आप यहए तो आप उसको हर दूसरे दिन बाइल यूज करवा सकते हैं किसी पेहद ने अगर ब्रीड की हुए है अगर ब्रीड की हुए तो आप हर दूसरे दिन उसको ग्वाइडाइस यूज़ करवा सकते हैं हफते तक एक हफते तक आप उसको ग्रोइडाइस करवाएं उसके बाद उनके जो बच्चे में गिराऊंगे वह भी काफ़ी मोटे बच्चों को और यह जो बाज़रा देते हैं या कोई भी आप में स्वीच देते हैं तो उसमें क्या होगता है कि वह इसली इनके बच्चों को जो है डाइजस नहीं हो पाती है तो आप वाइडाइस ज़रूर यूज़ करवाएं अगर इन्हें ब्रीड की हुए तो आज इनको यूज़ करवाएंगे वाइडाइस ठीक है तो आपने वाइडाइस ज़रूर नहीं करवाना कमस कम आफ़ते में दो दफा बस यह उनके लिए चैट रहेगा तो यह थी मिरा आज की वीडियो उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई हुई अगर पसंद आई चैनल को सबस्क्राइ pessoa मत मिले अगर ऑण बस पर घटन ह curious कर घूए विडियो होगी उसको आपको पास आजाएगा सो मिलते हैं कििसे और विडियो में तब तक के लिए अलापर